नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका Bhadra IAS Academy में। आज का डेट है 7th of June 2022 and daily के Current Affairs में हमारा सोर्सेस रहने वाला है ये वेरियस सोर्सेज जैसे the Hindu, Assam Tribune, different, uh, Indian Express, Down to Earth वगैरह वगैरह। चलिए आगे बढ़ने से पहले let me make sure that, uh, if you want to take admissions then you can contact on to these numbers, या फिर आप हमारे वेबसाइट पे भी डायरेक्ट लॉगिन कर सकते हैं। pdf लिंक इस पूरे लेसन्स का नीचे डिस्क्रिप्शन सेशन में लगा दिया जाएगा, आप वहां से डायरेक्टली इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। सबसे पहला यहाँ पे न्यूज़ the Hindu से लिया गया है। अग्नि 4 मिसाइल का टेस्ट सक्सेसफुली कंडक्ट कर दिया गया है, राइट। तो इसीलिए यह न्यूज़ था। Exam utility point of view से, प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से आप इस न्यूज़ को अच्छे से पढ़िए, क्योंकि इस टाइप के न्यूज़ में जो है ना फैक्चुअल बातें बहुत चीज़ें आती है। जैसे, जैसे अगर आपको पूछ ले अग्नि 4 मिसाइल है क्या, यह एक nuclear capable long range ballistic missile है। देखो दो काइंड ऑफ मिसाइल्स होती है, एक होती है क्रूज मिसाइल, ठीक है, एक होता है बैलिस्टिक मिसाइल। देखो बैलिस्टिक मिसाइल क्या होता है ना, प्रोजेक्टाइल मोशन में छोड़ा जाता है। जैसे अगर आपने एक मिसाइल को छोड़ दिया बैलिस्टिक मिसाइल, तो प्रोजेक्टाइल मतलब एक पर्टिकुलर रेंज तक जाएगी, ठीक है, यहां तक ही आपको बेसिकली ट्रेजेक्टरी डिसाइड करना होता है। उसके बाद जो ये गिरेगी ना, ये इसी, क्योंकि प्रोजेक्टाइल मोशन तो हमें पता हुआ रहता है ना, साइंस के हिसाब से प्रोजेक्टाइल मोशन के तहत ये एक कोई पर्टिकुलर लोकेशन में गिरेगी। और यूजुअली ये न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल्स जो है ना, बैलिस्टिक मिसाइल्स ही होती है, क्योंकि देखो क्रूज मिसाइल की अगर बात करें ना तो उसको हमें डायरेक्शन देना पड़ता है। जैसे अगर सोचो कोई एक पर्टिकुलर टारगेट है, तो क्रूज मिसाइल को हम लोगों ने डायरेक्शन दे दिया तो देखो तुम्हें इस पर्टिकुलर टारगेट में जाके हिट करना है, ठीक है, तो वो उसी पर्टिकुलर टारगेट को ही तबाह करेगी, उसके आजू बाजू वाले टारगेट्स को नहीं तबाह करेगी, ठीक है। बट जब भी हम लोग बैलिस्टिक मिसाइल की बात बोलते हैं, जब भी हम लोग न्यूक्लियर कैपेबल बैलिस्टिक मिसाइल की बात बोलते हैं, तो ये इस टाइप के प्रोजेक्टाइल मोशन से छोड़ दिया जाता है और इसको कोई एक पर्टिकुलर फिक्स पॉइंट नहीं रहता है जहां पर इसको हिट करना होता है, क्योंकि ये न्यूक्लियर मिसाइल है ना यार। तो आप अगर ये यहां पर भी फटे तो भी आजू बाजू रीजन को ये कवर कर ले रही है, अगर यहां पर भी फटे तो भी इस रीजन के लोग तबाह हो रहे हैं, ठीक है, मतलब प्रॉपर्टीज को डैमेज किया जा रहा है, है ना। इसीलिए ये बेसिक बेसिक एक छोटा सा डिफरेंस है between cruise missile and ballistic missile. Now Agni 4 की अगर बात करें तो यह लेकिन इंटरमीडिएट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल के कैटेगरीज में आती है। ये क्या होती है ऑफकोर्स डिस्कस करेंगे हम लोग, don't worry about it. But यह साथ ही साथ सरफेस टू सरफेस मिसाइल है, क्योंकि देखो इसको हम लोगों ने अर्थ सरफेस से छोड़ा, अल्टीमेटली ये कहां पर जाके फटेगी, अल्टीमेटली अर्थ सरफेस में ही फटेगी, ठीक है। और इसका रेंज जो है ना अलग अलग रीजन में आपको अलग अलग मिलेगा, कुछ कुछ रीजन में आपको ढाई हज़ार से पैंतीस सौ किलोमीटर तक का रेंज मिलेगा, कहीं कहीं पर 3500 से चार, चार हज़ार तक का किलोमीटर का रेंज रहेगा। बट आपको जो याद रखना है वो याद रखिए दैट हाँ, 3500 किलोमीटर तक का इसका रेंज है, आप इतना याद रखिए, that is more than enough, ठीक है। इंडिजिनसली डेवलप्ड है, टू स्टेज मिसाइल है, ठीक है, जो क्या आ, उसके कुछ कुछ अदर रेंजेस भी देख लीजिए, जैसे अलग अलग डिफरेंट अग्नि के रेंजेस हैं, जैसे अग्नि वन मिसाइल जिसका रेंज था 700 से 800 किलोमीटर, अग्नि टू जिसका रेंज था 2000 किलोमीटर, अग्नि थ्री जिसका रेंज था 2500 किलोमीटर, अग्नि फोर जिसका रेंज है 3500 किलोमीटर, ठीक है। और अग्नि फाइव ये जो है ना, ये इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल होने वाला है जिसका रेंज 5000 किलोमीटर से भी ऊपर है। मतलब अगर हम लोग चाहें तो यहाँ से जापान तक भी आराम से हिट कर सकते हैं, इतना ज़्यादा वो उसका you know range होने वाला है। एनीवेज, अगर हम लोग बात करें integrated guided missile development programme के बारे में, तो यह प्रोग्राम है क्या, किनके द्वारा कंसीव किया गया था? तो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी के द्वारा यह कंसीव किया गया था, जिसके तहत वो इंडिया को सेल्फ सफिशिएंट बनाना चाहते थे in the you know arena of missile technology. In fact इसको अप्रूव किया गया था by government of India in the year 1983 और इसको कंप्लीट किया गया था बाय मार्च 2012। पांच missiles that is P A T N A, है ना, इसको डेवलप किया गया है इस प्रोग्राम के अंडर। ध्यान दीजिएगा ये लेकिन निमोनिक है, है ना, ऐसे ही आप मात्र याद रख लीजिए तो पटना को मैन्युफैक्चर किया गया, नहीं, ये निमोनिक है। P for Prithvi, A for Agni, T for Trishul, N for Nag, A for Akash, ठीक है। आकाश सरफेस टू एयर मिसाइल है, नाग एंटी टैंक मिसाइल है, Trishul short range low level surface to air missile है, और अग्नि की अगर बात करें तो ये बैलिस्टिक मिसाइल है जिसका अलग अलग रेंज है, जो कि हम लोगों ने अभी डिस्कस किया ही है ना। और पृथ्वी ये एक short range surface to surface ballistic missile है, ठीक है, ये याद रखिएगा जरूर, निमोनिक है पटना, है ना। चलो नेक्स्ट नेक्स्ट दोस्तों, द हिंदू से ये न्यूज लिया गया है आज के पेपर में, अगर आप देख लीजिएगा वहां पे लिखा हुआ है debates around surrogacy act. Surrogacy पता होता है ना क्या होता है आपको? देखो सरोगेसी में क्या होता है ना, एक सरोगेट मदर होती है। मैं आपको बता रहा हूं सरोगेसी होता क्या, अगर आप लोगों को नहीं पता है तो। ये एक ऐसी टेक्नोलॉजी होती है जिससे अगर कोई भी इंटेंडेड कपल हो, है ना, अगर वो कंसीव करना चाहते हो and they can not conceive, so in that case what they do is like they appoint a different other mother, ठीक है, और उनके बेसिकली भ्रूण में इनके स्पर्म्स और एग्स को फर्टिलाइज ऑलरेडी पहले लैब में करवाया जाता है, उसके बाद उसके भ्रूण में इनको रखा जाता है, ठीक है। मतलब टेक्निकली अगर देखोगे आ, जो सीड और एग होता है वो इंटेंडेड कपल का ही होता है, ठीक है, बट वो जो बर्थ जो लेता है ना बच्चा, वो डिफरेंट अदर आपका जाके अदर मदर के मदर से बर्थ लेता है, ठीक है। यह बेसिक कॉन्सेप्ट है सरोगेसी का, राइट। अब ये हमारे देश में रेगुलेटेड नहीं था, उसी को रेगुलेशन करने के लिए सरोगेसी एक्ट लाया गया है, राइट। बट उस सरोगेसी एक्ट को दिल्ली हाई कोर्ट में थोड़ा क्वेश्चन किया गया है दैट जो प्रोविजंस है ना वो सही नहीं है। नाउ किस किस रीजन में प्रोविजंस को सही नहीं बोला जा रहा है पहले पढ़ते हैं। पहले तो हमको प्रोविजंस देख लेते हैं that overall इस सरोगेसी वाले एक्ट में क्या क्या प्रोविजंस दिए गए हैं, ठीक है। अच्छे से पढ़िएगा एक एक करके। पहला प्रोविजन है purpose for which the surrogacy is permitted. देखो क्यों सरोगेसी को परमिट क्यों किया जाता है, किस पर्पस के लिए, वह है intending couple who suffer from proven infertility. मतलब अगर इस कपल को चाहिए कोई बच्चा, right, and they are infertile, that is they can not produce children, in that case आप सरोगेसी के लिए जा सकते हो। सरोगेसी जो होगा ना वो कमर्शियल पर्पस के लिए नहीं होगा, वो अल्ट्रुइस्टिक होना चाहिए। मतलब अगर आप इस मदर को अपॉइंट कर रहे हो तो आ, ऐसा नहीं दैट पैसे देकर इनको अपॉइंट करो, अल्ट्रुइस्टिक होना चाहिए। Altruistic in the sense that ये मदर जो है ना आपके रिलेशन में ही कोई होना चाहिए। देखो इसमें क्रिटिसिज्म भी बहुत है, ऑफकोर्स हम लोग डिस्कस करेंगे, don't worry. पहले प्रोविजंस पढ़ लेते हैं, उसके बाद आराम से डिस्कस करते हैं, है ना। It is not for producing children for sale. जी हाँ, इस बच्चे को जो प्रोड्यूस किया जाएगा it is not for sale या फिर प्रोस्टिट्यूशन या फिर different other sort of exploitations, right. For any conditions और डिजीज स्पेसिफाइड थ्रू रेगुलेशंस। मतलब अगर बाई चांस सोचो आ, कौन कपल परमिटेड किया जाता है that by chance इनके में कोई डिजीज है, राइट, और वो ऑफकोर्स प्रूवन डिजीज होना चाहिए, ऐसे नहीं, वो सब कुछ पैरामीटर्स जो है डॉक्टर्स के द्वारा पहले चेक किया जाएगा, उसके बाद इनको सर्टिफिकेट दिया जाएगा to carry on this altruistic surrogacy. ध्यान दीजिएगा एल्ट्रुइस्टिक और कमर्शियल में थोड़ा डिफरेंस है। कमर्शियल मतलब पैसे का लेन देन होता है उसमें, एल्ट्रुइस्टिक मतलब पैसे का लेन देन नहीं होता है, राइट। बट वहीं पर यहाँ पर भी काफी ज्यादा आपका जाके चैलेंजेस आते हैं, वो हम लोग डिस्कस करेंगे, don't worry. Next criteria, eligibility criteria for intending couple. मतलब जो कपल्स को बच्चा चाहिए उनके एलिजिबिलिटी क्राइटेरियाज क्या है। Intending couple should have certificate of essentiality and a certificate of eligibility. मतलब अप्रोप्रिएट अथॉरिटी जो है ना उनको यह सर्टिफिकेट प्रोवाइड करेगी और इन सर्टिफिकेट के बाद ही आप सरोगेसी में जा सकते हो। और उस सर्टिफिकेट में कुछ कुछ प्रोविजंस, कुछ कुछ कंडीशंस फिल अप करने पड़ेंगे उन कपल्स को। वो क्या क्या कंडीशन है? वो कपल्स इंडियन सिटीजन्स होने चाहिए, मतलब फॉरेन सिटीजन्स जो है इंडिया में आके सरोगेसी का प्रावधान यहां पर नहीं दिया गया, ठीक है। And married for at least five years, minimum पांच साल के लिए उन्हें पहले से शादी होना होगा, ठीक है। उन कपल्स का जो एज होगा वाइफ के केस में तेईस साल से पचास साल के बीच में होना चाहिए और हस्बैंड के केस में छब्बीस साल से पचपन साल के बीच में होना चाहिए, ठीक है।
Next condition, they do not have any surviving child, biological, adopted या फिर सरोगेट। ऐसा पहले से बच्चा नहीं होना चाहिए, राइट। अगर पहले से अगर आपको कोई भी बच्चा हो, या तो बायोलॉजिकल हो या फिर अडॉप्टेड या फिर सरोगेट चाइल्ड हो, उस केस में लेकिन आपको सरोगेसी अलाउ नहीं किया जाएगा। Other conditions that may be specified by the regulations, जो क्या समय के साथ साथ देखो ऑफ कोर्स कानून चेंज होती है, राइट, तो समय के साथ साथ कुछ अगर ऐसे प्रोविजंस लाने पड़े तो रेगुलेशन अथॉरिटीज जो है इसको रेगुलेट कर सकती है। Eligibility criteria of a surrogate mother, देखो अभी तक तो हम लोगों ने देखा दैट इंटेंडिंग कपल जो चाहते हैं बच्चा, उनका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। अब हम लोग देखते हैं eligibility criteria of surrogate mother, इस मदर के बारे में मैं बात कर रहा हूं, ठीक है। देखो इनको भी लेकिन एक सर्टिफिकेट चाहिए ऑफ एलिजिबिलिटी, राइट, और इनके क्या-क्या, अ, कंडीशंस होने चाहिए। ये एक क्लोज रिलेटिव होनी चाहिए इस इंटेंडिंग कपल की, पहली बात तो। दूसरा है ये एक मैरिड वुमेन होनी चाहिए having a child of her own, मतलब इनका पहले से अपना बच्चा होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट 25 टू 35 इयर्स ओल्ड होना चाहिए ये, ये महिला, ठीक है, मतलब 25 से कम या फिर 35 से ज्यादा होने से she is not eligible to become a surrogate mother, ठीक है। A surrogate can only be once in her life time, मतलब एक ही बार ये सरोगेट मदर बन पाएंगी, ठीक है। Next is she must possess a certificate of medical and psychological fitness for surrogacy. Further, the surrogate mother cannot provide her own gamete for surrogacy, ठीक है, मतलब <clears throat> अपना वो you know egg नहीं दे सकती है। And she should possess a certificate of medical and psychological fitness, मतलब फिटनेस का सर्टिफिकेट उनके पास होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट जो क्राइटेरिया है यहां पर नेशनल और स्टेट सरोगेट बोर्ड का प्रावधान बनाने की बात की गई है, है ना। और ये क्यों, ये नेशनल लेवल में नेशनल सरोगेसी बोर्ड और स्टेट लेवल में स्टेट सरोगेसी बोर्ड, ये दोनों एक साथ मिल बांट के काम करेगी और मेक श्योर करेगी दैट जो भी कानून बनाए गए हैं वो प्रॉपरली काम कर रहे होंगे हर एक स्टेट लेवल में, ठीक है। और इसी रेगुलेशंस के साथ एक और भी क्राइटेरिया है दैट बाई चांस सोचो ये सरोगेट मदर है, ठीक है, अब इनको कल को मन कर गया दैट नहीं मैं बच्चे नहीं दूंगी, ऐसा नहीं हो सकता। अगर ये बच्चा सरोगेट चाइल्ड है तो that child is not her child, this child is their child, ठीक है, मतलब these couples can easily claim that child, ठीक है, क्योंकि ये इनके लिए बनाया जा रहा है, है ना। नेक्स्ट, ऑफेंसेस एंड पेनाल्टीज की अगर बात करें तो they should undertake, I mean अगर कमर्शियल सरोगेसी का एडवर्टाइजमेंट किया जा रहा है तो that accounts for penalty, right, वो ऑफेंस है क्योंकि, है ना। सरोगेट मदर को आप एक्सप्लॉइट नहीं कर सकते हैं, है ना। सरोगेट अगर चाइल्ड हो, इंटेंडेड कपल है दो, है ना, और ये इस मदर से सरोगेट चाइल्ड चाह रहा है, अब इसने चाइल्ड दे दिया बाद में, लेकिन ये कपल नहीं बोल सकते दैट नहीं हम ये बच्चा नहीं लेंगे ना, ऐसा नहीं चलेगा। सेलिंग और इंपोर्टिंग ह्यूमन एम्ब्रियोज और गैमेट्स फॉर सरोगेसी, ऐसा भी नहीं चलेगा। अगर ये सब हुआ तो इम्प्रिजनमेंट 10 साल तक का जेल हो सकता है आपको, एंड फाइन भी 10 लाख रुपए तक का लगाया जा सकता है। नाउ अभी जो क्रिटिसिज्म चल रही है वो किस अरीना में क्रिटिसिज्म चल रही है उसको अच्छे से देखते हैं दोस्तों। देखो हम लोग प्रोविजन भी देखेंगे, क्या-क्या प्रोविजन है और किस प्रोविजन को क्रिटिसाइज किया जा रहा है। हर एक प्रोविजन को तो क्रिटिसाइज नहीं किया जा रहा है ना, कुछ-कुछ प्रोविजंस है। वो कौन-कौन प्रोविजंस है? सबसे पहला है couple can opt for surrogacy only for medical grounds and should produce certificate of eligibility. अगर सोचो कल को कोई कपल को मन किया दैट नहीं भाई we don't want to that child should be ours but we won't produce that child, right, rather we will, uh, you know go for a surrogate mother. ऐसा जैसे एक्ट्रेसेस होती है ना, Bollywood actresses, they don't want to you know उनके बॉडी के शेप वो खराब नहीं करना चाहते हैं, ठीक है। तो इस केस में तो वो लेकिन मतलब कहीं ना कहीं अलाउ नहीं है, है ना। मतलब आपको अगर सरोगेट करना चाहते हो वो मेडिकल ग्राउंड में ही पॉसिबल है, नॉर्मल ये सब के ग्राउंड में पॉसिबल नहीं है। तो ये कहीं ना कहीं इग्नोर तो करता है ना चॉइसेस ऑफ वुमेन, क्योंकि के एस पुट्टास्वामी केस में क्या बोला गया था दैट प्राइवेसी जो है वह right to life, right to privacy, वो क्या है आर्टिकल 21 में है, है ना, और वो हमारा फंडामेंटल राइट है, है ना। तो ये right to choice by any woman that should also be coming under fundamental right, है ना। तो एक तो ये हो गया। नेक्स्ट प्रोविजन है the couple should have been married for 5 years and not having a child. अब इसका क्रिटिसिज्म क्या है? अब कपल ही होना चाहिए, 5 साल शादी होना चाहिए उसके बाद ही, और बच्चा नहीं होना चाहिए, ये तीन तीन क्राइटेरिया है। अच्छा भाई, अब सिंगल पेरेंट्स का क्या होगा? जैसे तुषार कपूर, आपको पता है तुषार कपूर के पास he is having a surrogate child, but उसका अभी तक शादी नहीं हुआ तुषार कपूर का, है ना। तो देखो तब वो बन गया था, क्यों? क्योंकि तब कानून कोई नहीं बना हुआ था, बट अभी कानून है इसलिए अभी कोई नहीं बन सकता, ठीक है। तो वही तो बोला जा रहा है ना दैट सिंगल पेरेंट का एस्पिरेशन को तो बिल्कुल आप इग्नोर कर रहे हो, ऐसा हो ही सकता है ना दैट, I mean जैसे रिसेंटली हम लोगों ने देखा था ना एक न्यूज, सोलो गैमी का न्यूज, जहां पे एक महिला खुद से शादी कर रही है, है ना, गुजरात में। तो वो क्या होगा, अगर खुद से शादी करना चाहती है तो she can have a child as well, and वो चाइल्ड ऑफ कोर्स पॉसिबल नहीं है without you know this surrogacy वाला एस्पेक्ट, ठीक है। तो वो चीज तो you know अलाउ करना चाहिए, है ना, वो चीज यहाँ पे कहीं ना कहीं अलाउ नहीं किया हुआ है। एनीवेज, नेक्स्ट प्रोविजन है commercial surrogacy is strictly prohibited and only altruistic surrogacy can be practices. अब आप खुद बताओ, मतलब आप जो सोचो आप कपल हो, ठीक है, आप इस महिला से जो अपना बच्चा को ले आओगे, सो उसमें आपको उसको पैसे नहीं देना है, तो आप बताइए बिना पैसे के, बिना कोई कंपनसेशन के जो वैल्यू है रिप्रोडक्टिव लेबर का, वो तो बिल्कुल अंडरमाइन हो रहा है ना। मैं आपके लिए कोई अगर काम कर रहा हूं तो मुझे पैसे मिलेंगे तभी ना काम करूंगा जी। आप खुद सोचिए ना, आपके पापा जो काम करते हैं, आपकी मम्मी जो काम करती है बाहर में, तो उनको पैसे मिलते तो ही ना काम करने जाते हैं, है ना। हाँ वो अलग चीज हो गया दैट हाँ वॉलंटरीशिप हम लोग कोई अलग चीजों में करें, वो अलग बात है, बट जीने के लिए तो पैसे चाहिए हो ना। तो अगर आपको नौ महीने तक ये करना पड़े और आपको पैसे नहीं देने का प्रावधान है तो वो कैसे चलेगा? Is that feasible? No, right. Surrogate mother has to be close relative to the couple. अब देखो इससे क्या होगा ना, इससे तो प्राइवेसी कहीं ना कहीं कपल का चला जाएगा। अब सोचो कोई कपल का you know they are infertile, ठीक है, and they don't want to share this same thing with their family members, है ना। और सोचो वो कपल है यूपी के और वो लोग अभी रह रहे हैं बेंगलुरु में, ठीक है, and they said that okay we are having child, so people will think that okay चलो यार उनका बच्चा हो रहा है, बट टेक्निकली वो सरोगेसी के माध्यम के थ्रू जा रहा है, राइट। तो उस केस में अगर सोचो आपके घर के रिलेटिव ही होना चाहिए तो फिर वो तो फिर प्राइवेसी का हनन हो जा रहा है ना। मतलब अब घर वाले सब कोई जान जा रहे हैं, मोहल्ला वाले जान जाएंगे, मोहल्ला वाले बोलेंगे ए रे छी छी बांझ है ये लड़की, ये लड़की वो है वो है, मतलब कहीं ना कहीं सोसाइटल अजीब टाइप का एक देखा नहीं जाता है, है ना। तो देखो ये सब सोसाइटी में है, टैबूज हैं जो कि एग्जिस्ट कर रहे हैं। Of course the educated sections don't follow these taboos, but yes there are एक large section of uneducated people chunk है जो कि इस टाइप टैबूज को अभी भी फॉलो करती है, ठीक है। तो वो सब चीजें नहीं होंगी, ठीक है। Next, laws allow single mother to resort to a surrogacy. She has to be a widow or a divorce between uh, 35 to 45. हाँ, मतलब अगर विडो है, अगर डाइवोर्स है और अगर 35 टू 45 इयर्स एज है, उस केस पे लेकिन सिंगल वुमेन अगर they can go for surrogacy, ठीक है, बट सिंगल मैन बिल्कुल ही एलिजिबल नहीं है under any circumstances. But single woman भी तभी अलाउ है ना जब या तो वो विडो बन गई है या तो उन्होंने डाइवोर्स ऑलरेडी ले चुका है। बट उस केस में और सिंगल मैन का भी तो ऐसा होता है ना जब you know उनकी पत्नी का देहांत हो जाता है या फिर ही हैज बीन डाइवोर्स, तो उस केस में अगर लड़का चाहे तो उसका तो वो तो नहीं रख सकता है, है ना। तो एनीवेज ये कानून बने हुए हैं, आप क्या कीजिएगा। नेक्स्ट प्रोविजन है लॉज अलाउड सिंग, अच्छा ये तो हम लोगों ने पढ़ ही लिया। Next is act defines couples as legally married Indian men and women above the age of twenty one years for men and eighteen years for women respectively. वहीं पर क्रिटिसिज्म इसका ये है दैट ठीक है अगर कपल मैन और वुमेन को आप कपल बोल रहे हो तो एलजीबीटी कम्युनिटी का क्या होगा भाई, है ना? अगर ये लोग बच्चे रखना चाहे तो इनको तो अलाउ बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है। तो ये सब कुछ कुछ क्रिटिसिज्म भी है, है ना। आशा करता हूं दैट प्रॉपरली उस चीज को आपको समझ में गया होगा। एनीवेज, नेक्स्ट जो दोस्तों न्यूज़ है द हिंदू से लिया गया है, वाई गल्फ कंट्रीज मैटर्स। अभी आपको पता होना चाहिए दैट गल्फ कंट्री इंडिया से बहुत ज़्यादा नाराज़ है, उसमें of course Saudi, UAE, Qatar, Qatar, Bahrain, Kuwait, Oman, सब कोई, राइट, ईरान भी। और उन्होंने अपनी नाराज़गी जाहिर की है, बोला है दैट जो भी आई मीन जो एक नुपुर शर्मा नाम की एक महिला है हमारे देश में, uh, एक पॉलिटिकल पार्टी की स्पोक्स पर्सन है, उन्होंने कुछ आई मीन प्रॉफिट इस्लाम जी के बारे में कुछ गलत बोल दिया था, तो इसीलिए उसको क्लेम किया गया। बेसिकली अरब कंट्रीज इसमें प्रोटेस्ट कर रही है, है ना। और प्रोटेस्ट करते करते उन्होंने हमारे जो एम्बेसडर है वहां पर उनको समन भी किया है। नाउ जियोपॉलिटिक्स में जब भी एम्बेसडर को कोई भी समन करता है ना, वो बहुत ही बड़ा एक you know छोटे लेवल का सेटबैक माना जाता है, लेकिन है ना। और अभी तक इंडिया की दुनिया भर में स्टैचर इतनी ज़्यादा बढ़ गई है ना दैट सालों साल तक अभी you know ज़्यादातर समन नहीं किया जाता इंडिया के एम्बेसडर्स को। वो पाकिस्तान का अलग बात है, पाकिस्तान वो दूध बात हो गया, पाकिस्तान तो है ना वो सब समय समन करते रहता है कश्मीर का इशू को लेकर, कुछ भी को लेकर, ठीक है। बट यूजुअली दुनिया में हमारे को बहुत ज़्यादा इज्जत इस केस में मिलता है, ठीक है। अब इस पूरे मैटर को एनालाइज किया गया और बोला गया है अगर इंडिया गल्फ कंट्रीज से पंगा लेती है तो कहीं ना कहीं ये इंडिया के लिए अभी के लिए डेट्रीमेंटल प्रूव हो सकता है। क्यों, कैसे? जैसे कुछ कुछ डेटा यहाँ पे शेयर किया गया है, आशा करता हूँ दैट ये डेटा आपके लिए भी बहुत काम में आ सकते हैं। जैसे अगर ट्रेड में शेयर देखिएगा, ठीक है, इन सारे कंट्रीज का देख लीजिए, वो यूएई की बात करूं, Saudi Arabia, Qatar, Kuwait, Iran, Oman, Bahrain, तो देखिए अगर टोटल ट्रेड रैंकिंग में यूएई थर्ड रैंकिंग में आता है, है ना, आफ्टर यूएसए चाइना यूएई आता है, है ना। बहुत ज़्यादा ट्रेड होता है हमारे बीच में ओवरऑल, जिसमें इंपोर्ट में भी अगर देख लीजिएगा थर्ड रैंकिंग में, एक्सपोर्ट में सेकंड रैंकिंग इंडिया के साथ, ठीक है। वैसे ही सऊदी अरेबिया, अगर ये ओवरऑल ही हम लोग पकड़ते हैं, ठीक है, ये वाला मत पकड़िए अभी। ओवरऑल अगर ट्रेड रैंकिंग में देख लीजिएगा सऊदी अरेबिया वो फोर्थ नंबर में आता है। तो ये तो मेजर कंट्रीज है भाई, इनसे तो पंगा हम लोग ले ही नहीं सकते हैं, है ना, क्योंकि इनसे कुछ भी अगर करोगे ना तो अल्टीमेटली जो मेजर इंपैक्ट होगा वो हमारा ट्रेड होगा, है ना। And at this point of time जहां पर India is aspiring for becoming a developed countries, वहां पर we can not you know simply हम लोग किसी से भी पंगा नहीं ले सकते, ठीक है। एनीवेज, नेक्स्ट ऑयल डिपेंडेंस की अगर बात करें तो सऊदी अरेबिया में हमारी जो इंडिया का जो इंपोर्ट है ना अराउंड फोर्टीन परसेंट है, समझ रहे हो, बहुत ज़्यादा है। यूएई देखो 9.5 परसेंट, ये तो मतलब तेल वाले कंट्रीज ही हैं। Qatar 5.7 percent, Kuwait 4.3 percent, Iran 3.6 percent, Oman 1.6 percent, देख रहे हो, है ना। वहीं पर Indians in Gulf, that is हमारा डायस्पोरा जो है ना कितना है देखोगे, यूएई में देखो सबसे ज़्यादा 10.6 परसेंट, सऊदी अरेबिया में 8.1 परसेंट, कुवैत में 3 पॉइंट, मतलब बहुत ज़्यादा स्पेसिफिकली मतलब जो गुजरात से, कर, केरला से, कर्नाटक से, है ना, बहुत ज़्यादा लोग यहाँ पे काम करने जाते हैं। इनवर्ड रेमिटेंसेस, दैट इज वहाँ से जो लोग जाते हैं हमारी डायस्पोरा, वो अल्टीमेटली फिर अपने पैसे जो कमा के इंडिया में भेजती है, उसमें अगर देखोगे यूएई से बहुत पैसे आते हैं हमें। 20.1% ऑफ द रेमिटेंसेस जो है इंडिया का वो यूएई से आता है, 16.3% जो है वो सऊदी अरेबिया से आता है, कुवैत से 6.6% आता है। देखो इससे हमारे को एक रफ नॉलेज भी मिल जा रहा है दैट यूएई हमारे लिए कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हम जो इतना यूएई को अपना स्ट्रैटेजिक पार्टनर बना रहे हैं, क्यों बना रहे हैं? क्योंकि हर एक सेक्टर में यूएई के साथ जो हमारा ट्रेड है बहुत ज़्यादा है। वो of course goods and services में ले लीजिए, ऑयल डिपेंडेंसी में ले लीजिए, रेमिटेंसेस में ले लीजिए, हमारे डायस्पोरा ले लीजिए, सब सेक्टर में, ठीक है। इसीलिए ओवरऑल गल्फ हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट नेक्स्ट दोस्तों न्यूज डाउन टू अर्थ से लिया गया है। Exam utility point of view से जीएस थ्री हेल्थ, इस टॉपिक से आप इसको रिलेट कर सकते हैं। Artificial lights to fight against malaria. ना रिसेंटली एक स्टडी डेमोन्स्ट्रेट किया गया था जिसमें बोला गया है दैट आर्टिफिशियल लाइट जो होता है ना दोस्तों, it can be act as a acting as a weapon to fight against malaria. ना क्यों बोला जा रहा है, इस आर्टिकल की ऑथेंटिसिटी कितनी है, चलो अच्छे से डिस्कस करते हैं। ना दोस्तों हमें पता है ना आपको एक बायोलॉजिकल क्लॉक होता है आपके शरीर पे। जैसे मान लो आप हर रोज सुबह को दस बजे उठ रहे हो, ठीक है ना, रात को कितने बजे सोते होगे? ऑफ कोर्स शायद तीन चार बजे तो सोते ही होगे, तभी ना दस बजे उठ रहे होगे ही, क्योंकि अल्टीमेटली हमारा जो शरीर है ना वो सात से आठ घंटे का नींद लेना चाहिए उसको, ठीक है। तो अगर आप तीन दस बजे उठ रहे हो तो टेक्निकली आप तीन से चार बजे सो रहे होगे, तीन बजे मैं मान लिया, ठीक है। चलो अब क्या होगा ना, आप इस ये चीज को करो, एक साल से आप यही रूटीन अपना रहे हो, अचानक से आपने तीन बजे से नहीं, आपने चेंज कर लिया अपना क्लॉक को, रात को बारह बजे आप सोने लग गए। तो आप देखोगे टेक्निक ये ऑटोमेटिकली आप देखोगे दैट धीरे धीरे जो ना ये दस बजे से घटते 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 ये आपका और भी ज्यादा कम हो जाएगा। दैट इज अराउंड सात बजे आप उठने लग जाओगे अगर बारह बजे सोओगे तो, ठीक है। और ऐसा अगर एक महीना तक अगर आपने कर लिया तो आपका बायोलॉजिकल क्लॉक फिट हो जाएगा, है ना। मतलब आपको अलार्म भी नहीं लगाने की जरूरत है दैट आपको सुबह सात बजे उठना है, ऑटोमेटिकली आपका नींद टूट जाएगा। तो ये इसको कहते हैं बायोलॉजिकल क्लॉक। दैट हमारा सिर्फ बायोलॉजिकल क्लॉक सिर्फ इंसान में ही नहीं है, बर्ड्स में, लायंस में, सब सब एक लिविंग ऑर्गेनिजम्स में बायोलॉजिकल क्लॉक होती है, है ना। और वो बायोलॉजिकल क्लॉक किसके थ्रू रेगुलेट होती है? लाइट्स के थ्रू, जी हाँ, है ना। तो वही चीज बोला गया है, the timing of day and night अनडाउटेडली हमारी बायोलॉजिकल क्लॉक जानती है दैट हाँ शाम को छः बजे शाम हो जाता है, सुबह को पाँच बजे दिन हो जाता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि अर्थ रोटेट करता रहता है, ठीक है, और अर्थ रोटेशन के कारण रेगुलर बेसिस में डे और नाइट साइकिल्स चलती रहती है। और एक हार्मोन होती है, पता है, जी हाँ, एक हार्मोन होती है, उसको कहते हैं मेलाटोनिन हार्मोन्स। ये याद रखिए, मुझे पता नहीं क्यों लग रहा है that this is very very important. इस हार्मोन, ये हार्मोन जो है ना रेगुलेट करती है हमारी स्लीप अवेक साइकिल्स, है ना। And these are found not only in plant but also in animals. मतलब ये मेलाटोनिन हार्मोन्स जो होती है ये plant as well as animals दोनों में मिलता है। A rapid change in natural sleep cycle has been observed on account of increased use of artificial sign lights. अच्छा, अब देखा गया है that artificial light, that is रात को हम लोग बल्ब जलाते हैं, इतना ज़्यादा you know urbanisation बन रहा है ना, जिसके कारण आर्टिफिशियल लाइट्स का यूजेज that is वो वेपर लाइट ले लो, स्ट्रीट लाइट्स ले लो, उसका यूजेज ज़्यादा हो रहा है, है ना। अब ये जो है ना कंफ्यूज कर दे रहा है इन इंसेक्ट्स को, इन एनिमल्स को, ह्यूमंस को भी कभी कभी, दैट अरे यूजुअली ह्यूमंस को तो नहीं करता क्योंकि ह्यूमंस तो जानते हैं दैट हाँ that is ये लाइट है, बट उन जानवरों को तो नहीं पता ना, उनका तो दिमाग नहीं होता, ठीक है, तो बट उनको कंफ्यूज कर देता है, अरे ये क्या हो गया, अभी भी लाइट कैसे जल रहा है, है ना। तो उनका स्लीप साइकिल जो है ना, उनका जो स्लीप और अवेक साइकिल है वो गड़बड़ा जाता है, है ना। और कहा जा रहा है अगर उनका स्लीप साइकिल गड़बड़ा गया तो इससे मलेरिया कॉजिंग जो मॉस्किटोज होती है उनका स्लीप साइकिल गड़बड़ाने से अच्छा ये होगा दैट उनको पहले से पता था दैट रात के समय मैं जाऊंगी और काटूंगी इंसान को, ठीक है। अब उन्हें लगेगा रात को तो दिन ही है, चलो अभी नहीं काटूंगा, मैं बाद में काटूंगा, ठीक है। और बाद में तब तक रात हो जाता है, तब तक इंसान you know मच्छरदानी लगा के सो भी जाता है, है ना। तो यही एक तर्क दिया जा रहा है दैट इस आर्टिफिशियल लाइट्स का जो हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, अनडाउटेडली ये कहीं ना कहीं अगर आप देख लीजिएगा तो इन्वायरमेंट के लिए तो ख़राब है, बट कुछ कुछ अरीना में यह you know फायदेमंद भी हो सकता है, ठीक है। इनफैक्ट ये भी बोला जा रहा है दैट अराउंड 80% ऑफ दुनिया का पॉपुलेशन जो है ना लिव कर रही है under the artificially lit skies. जी हाँ ना, सवाल होता है that impact क्या आर्टिफिशियल लाइट का ऑन मलेरिया, मैंने तो आपको बता दिया, ठीक है, वही चीज़ लिखा हुआ है दैट ये मॉस्किटो के बायोलॉजी को ऑल्टर कर देती है। मलेरिया ट्रांसमिटिंग जो मॉस्किटोज होती है, एनोफिलीज मॉस्किटोज, वो यूजुअली रात, रात को फीड अप करती है, बट उनका अगर स्लीप साइकिल गड़बड़ा गया तो वो बाइटिंग आवर जो है ना वो डिले हो जाएगी, और डिले हो जाएगी तो इससे फायदा ये होगा दैट उनका जो कटिंग रेट होता है, बाइटिंग रेट होता है, वो बहुत हद तक घट जाएगा। इससे मलेरिया का जो ट्रांसमिशन है वह बहुत हद तक घट जाएगा। और वही चीज बोला जा रहा है that artificial lights के थ्रू हम लोग इजीली तरीके से इन मॉस्किटोज को आराम से ट्रिक भी कर सकते हैं। ये कौन से मॉस्किटोज होती है? एनोफिलीज मॉस्किटोज होती हैं, है ना। चलो अब बट इसमें थोड़ा थोड़ा चैलेंजेस ये भी बताया जा रहा है दैट वो ये है दैट पहला चैलेंज तो ये है that it is still unclear that कैसे कैसे आप आर्टिफिशियल लाइट को यूज करोगे जिससे मलेरिया इन्फेक्शंस को बढ़ा। आप देखो, आप तो ऐसे जंगलों में, अब देखो वो कहाँ पर मलेरिया के वो पाए कहाँ पे जाते हैं, यूजुअली जहाँ पे वाटर लॉगिंग एरियाज है, राइट। तो और, और सब जगह तो लाइट जलना इम्पॉसिबल है ना आपके लिए, ठीक है। जैसे हमारा बायोलॉजिकल साइकिल ऑलरेडी गड़बड़ा चुका है ना, उनका भी कहीं ना कहीं बायोलॉजिकल साइकिल हो, होता होगा, ठीक है, वो भी गड़बड़ा गया होगा, है ना। और you know मतलब इसको कैसे एक्चुअली में ग्राउंड लेवल में इंप्लीमेंट करना ना, क्योंकि देखो अल्टीमेटली अगर आप लैब में इसको डेमोन्स्ट्रेट कर रहे हो वो अलग चीज बात है, बट टेक्निकली इसको रोल आउट करना है ना वो अलग बात है, लेकिन है ना ये बहुत बड़ा चैलेंज हो सकता है। In fact LED lights can have negative impacts on human health as well. तो आप इससे बचाने के लिए एलईडी लाइट पूरा जला दे रहे हो तो उससे एक तो लाइट की खपत हो रही है, ऊपर से ह्यूमन हेल्थ को भी नेगेटिव इंपैक्ट पड़ सकता है, ठीक है। तो ये कहाँ तक कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस कहाँ तक सही बैठता है, वो चीज़ एक बहुत बड़ा चैलेंज है जो कि हमें आने वाले समय में देखना पड़ेगा। नेक्स्ट नेक्स्ट स्टैगफ्लेशन के बारे में बोला जा रहा है दोस्तों। द हिंदू में ये न्यूज़ था, जी एस थ्री से ग्रोथ एंड डेवलपमेंट से आप इसको रिलेट कर सकते हैं ना। स्टैगफ्लेशन वैसे हम लोगों ने पहले भी डिस्कस किया था, अभी फिर से मैं एक छोटा सा डिस्कस कर लेता हूँ दैट स्टैगफ्लेशन मतलब होता क्या है। देखो इसमें दो चीजें हैं, स्टैगनेशन, स्टैग्नेशन और इन्फ्लेशन को मिलाकर बनाया गया है स्टैग्नेशन, स्टैगफ्लेशन, ठीक है। इन्फ्लेशन मतलब ऑफ कोर्स सबका दाम बढ़ रहा है, है ना, और स्टैग स्टैग्नेशन मतलब कहीं ना कहीं डिमांड जो है बढ़ नहीं रहा है, बिल्कुल घट रहा है उल्टा, है ना, और जीडीपी एक ही रेट में हमारे देखने को मिल रहा है। बट जीडीपी तो, इन्फ्लेशन अगर बढ़ेगा तो जीडीपी तो टेक्निकली बढ़ना ही चाहिए ना जी। डिमांड अगर बढ़ रहा है तो लोग ज़्यादा से ज़्यादा खरीदेंगे, तो हम लोग को ये मानना चाहिए कि जीडीपी बढ़ रहा होगा, बट उस केस में जीडीपी भी नहीं बढ़ता है, डिमांड भी नहीं बढ़ता है। जीडीपी नहीं बढ़ेगा तो डिमांड कैसे बढ़ेगा भाई, है ना। और डिमांड नहीं बढ़ेगा तो मतलब शायद लोगों के पास नौकरी नहीं है, है ना, उसलिए ना डिमांड नहीं बढ़ रहा है। मतलब टेक्निकली क्या हम लोग बोल सकते हैं अनएम्प्लॉयमेंट हमने देखने को मिल रहा है, एब्सोल्युटली। इसके कारण क्या होता है, प्राइसेस इंक्रीज होती है, स्टैग्नेशन होती है इकोनॉमिक ऑफ इकोनॉमिक ग्रोथ, है ना, ग्रोथ रेट जो है वो स्लो डाउन हो जाती है, लेवल ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट जो है वो रिमेन्स स्टेडली हाई होती है, ठीक है। ये सब कुछ कुछ क्राइटेरियाज है, बट लेटेस्ट कुछ कुछ कंसर्न्स भी जाहिर किए गए थे आर्टिकल्स में, और ये कंसर्न्स हम लोग प्रॉपरली डिस्कस करते हैं, जैसे कोविड नाइनटीन और subsequent fiscal and monetary measures. देखो वैसे तो सरकारों ने पूरा एकदम ढाल दिया पैसा, दैट लो भाई इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करो, है ना, जिससे डिमांड हो, डिमांड हो, बट क्या हमें डिमांड देखने को मिल रहा है? नहीं, डिमांड उल्टा घट रहा है। वही तो चीजें बोला जा रहा है, स्टैगफ्लेशन देखने को मिल रहा है, डिमांड घट रहा है but at the same time inflation लेकिन बढ़े जा रहा है, है ना। तो यही तो कंडीशन है ना स्टैगफ्लेशन का। ऊपर से रशिया का यूक्रेन का वॉर हमें देखने को मिल गया, है ना। अब वॉर के कारण क्या हुआ, सप्लाई साइड जो है बहुत डेंजर हमें शॉक देखने को मिल रहा है। यही नहीं, इंटरेस्ट रेट जो है वो भी बढ़ रही है। जी हाँ, अब यूएस फेड में देख लीजिए इंटरेस्ट रेट वो लोग बढ़ा रहा है। इससे क्या हो रहा है दैट कहीं ना कहीं जो अनप्रेडिक्टेबिलिटी और भी दुनिया में बढ़ रही है, है ना, क्योंकि अगर वो लोग इंटरेस्ट रेट बढ़ाए ना तो यहाँ से जो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स है इंडिया से पैसा उठा के उन देशों में रखने लग जाते हैं, ठीक है। अब या इंडिया से अगर पैसा उठा तो क्या नेगेटिव इंपैक्ट ये होता है दैट हमारा स्टॉक मार्केट गिर जाता है। स्टॉक मार्केट गिरता है मतलब ऐसा सिचुएशन आ जाता है जब जब बिजनेसेस जो है उल्टा डाउन कर्व में जाने लग जाती है, मतलब उल्टा नेगेटिवली हम लोग बोल सकते हैं that recession आने की संभावनाएं बढ़ जाती है। तो ये भी कहीं ना कहीं हमें एक देखना पड़ेगा, है ना। नेक्स्ट, इंडियन एक्सप्रेस से यह न्यूज लिया गया है regarding sustainable cities through urban agriculture. ना बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट ये आर्टिकल है आप लोगों के लिए। एग्रीकल्चर पर्सपेक्टिव में तो इंपॉर्टेंट है ही, बट साथ ही साथ आने वाले समय में जो अर्बनाइजेशन बढ़ रहा है ना, अर्बनाइजेशन के साथ हम लोग एग्रीकल्चर को एक साथ कैसे लेकर चले, वो बहुत बड़ा चैलेंज इस आर्टिकल के द्वारा फेस ऑफ किया जाता है। और इस आर्टिकल में बात किया जा रहा है अर्बन लैंड यूज प्लानिंग को हम लोग को प्रॉपरली रेगुलेट करना पड़ेगा, जिससे हम लोग को specially urban and peri urban agriculture में फोकस करना पड़ेगा, जिसका शॉर्ट फॉर्म दिया गया है यूपीए। इसी से हम लोग इंश्योर कर सकते हैं आने वाले समय में सस्टेनेबल अर्बनाइजेशन। और जी हाँ, इसको आप G S three food security perspective में इस आर्टिकल को आप रिलेट कर सकते हो। ना सवाल होता है दैट ये है क्या भाई urban and peri urban agriculture. देखो दोस्तों क्या होता है ना, अर्बन एग्रीकल्चर मतलब अर्बन रीजन में आप जो एग्रीकल्चर एक्टिविटीज एक्टिविटीज प्रैक्टिसेस कर रहे हो, जिसमें आप कोई एग्रीकल्चर कमोडिटी को कल्टीवेट कर रहे हो, प्रोसेस कर रहे हो और उसको डिस्ट्रीब्यूट अगर कर रहे हो ना in and around urban area, तो उसको हम लोग ये कहेंगे। और देखो अर्बन एरिया के इन एंड अराउंड कर रहे हो मतलब ऑफ कोर्स वही चीजें करोगे जिसमें ज्यादा मुनाफा होगा, है ना। मुनाफा मतलब लाइफ स्टॉक, जी हाँ लाइफ स्टॉक में बहुत ज्यादा मुनाफा है। एक्वाकल्चर, एपीकल्चर, हनी आप निकाल रहे हो, ठीक है, मछली आप निकाल रहे हो, प्रोटीन रिलेटेड होती है, बहुत ज्यादा पैसे भी मिलते हैं मछलियों के, ठीक है। उसके बाद तो यही एरोमेटिक एंड मेडिसिनल प्लांट्स, है ना, क्योंकि इसको अगर बेचोगे तो पैसे ज्यादा मिलेंगे। वहीं आप देखोगे गोभी कभी भी देखते हो, गोभी आलू थोड़ा ना लगाया जाता है मतलब शहरों में, नहीं, राइट, क्योंकि उससे कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस बहुत कम है उसका, है ना, उसको लगा के उल्टा नुकसान ही नुकसान है, है ना। तो वही चीज यहां पे भी बोला गया, peri urban agriculture occurs in surrounding the boundaries of the city throughout the world. मतलब ये सोचो सिटी है, मेन सिटी, इसके जो बाउंड्रीज है ना उन रीजन्स में यूजुअली पेरी अर्बन एग्रीकल्चर को प्रैक्टिस किया जाता है। अच्छा, इस बाउंड्री को हम लोग अलग नाम से भी जानते हैं, आपको पता है, वो पेरी अर्बन, वो तो खैर लिखा ही हुआ है यहाँ पर, बट आपने शायद जो जो ज्योग्राफी ऑप्शनल के स्टूडेंट है ना, उन्होंने शायद एक पढ़ा होगा कॉन्सेप्ट, ऑप्शन के कौन कौन है, रूरल अर्बन फ्रिंज पढ़ा है रीजन, तो that also this the region which comes under the peri urban region, जहां पे हम इस टाइप के चीजों को प्रैक्टिस करते हैं, ठीक है। नाउ It includes products from crop, crop तो उगाया ही जाता है बट हाई एंड क्रॉप है ना, छोटा वो जिसमें सस्ता, जिसमें you know कम दाम का होता है वो चीज़ नहीं, जो हाई एंड जिसमें ज़्यादा पैसे मिलते हैं। Moreover livestock agriculture, fisheries, forestry, non wood forest produce as well as ecological services जो क्या प्रोवाइड किया जाता है by agriculture, fisheries as well as forestry. In fact food and agriculture organisation वो भी रिकॉग्नाइज करती है इस प्रैक्टिसेस को, क्योंकि फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन क्या बोलती है दैट ये जो है इंश्योर करती है फूड सिक्योरिटी को, लाइवलीहुड जनरेशन को, लोगों को पैसे कमाने का मौका मिलता है, पॉवर्टी को एलिविएट करती है, यही नहीं स्ट्रेंथन करती है सिटीज की रेजिलियंस को to the climate change. Green India mission की अगर बात करें, it is one of the eight missions under the national action plan on climate change, जिसका मेन एम क्या है, उसका मेन एम है दैट कैसे फॉरेस्ट और फॉरेस्ट कवर को इंक्रीज किया जाए with the help of agro forestry. और क्या हम ये बोल सकते हैं that urban and semi peri urban जो एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस है, इस ये भी एक काइंड ऑफ एग्रो फॉरेस्ट्री तो हम बोल ही सकते हैं यार, एब्सोल्युटली बिल्कुल, है ना। अर्बन एरियाज की अगर बात करें तो दुनिया भर में 55% पॉपुलेशन जो है ना वो अर्बन एरिया में रहती है, है ना, और वो कंज्यूम करती है 80% of the food produced globally. जब ये सिचुएशन है तो क्या हम लोग बोल सकते हैं that urban and peri urban agriculture जो है आने वाले समय में एक की होने वाला है जिसके थ्रू हम लोग sustainable you know food system को इंश्योर कर सकते हैं दुनिया भर में? जी हाँ, एब्सोल्युटली। बट इसके कुछ कुछ चैलेंजेस ये हैं दैट जो शहरों में है ना वाटर का इतना क्रंच हो गया that lack हमें देखने को मिल रहा है इन वाटर एक्सेस। यही नहीं, फूड सेफ्टी कंसर्न्स भी बहुत बड़ा एक कंसर्न है, क्योंकि देखो अल्टीमेटली क्या है ना, शहरों का पानी वेस्ट वाटर ज़्यादातर होता है, है ना। अब ये वेस्ट वाटर से अगर आप उठा रहे हो, मतलब कोई पेड़ पौधे उगा रहे हो, तो ultimately there is a high probability that biomagnify करके वो वेस्ट पोल्यूटेंट्स जो है वो कंटामिनेट होकर इस फूड में चला है, जो कि अल्टीमेटली उस फूड को आप भी खा रहे हो, ठीक है। तो ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है। There is lack of technical guidance for integration of agriculture activities into urban development and training needs. जी हाँ, टेक्निकल गाइडेंस की यहाँ पे बहुत ज़रूरत है, जिसकी बहुत ज़्यादा कमी भी है। तो ये सब आर्टिकल्स आज हम लोगों ने डिस्कस किया, जिसके बेसिस पे कुछ कुछ एमसीक्यूज दोस्तों आज के क्लास में हम लोग देख लेते हैं। जैसे कल के क्लास में कुछ कुछ पूछा गया था। सबसे पहले क्लाउड सीडिंग टेक्नोलॉजी के रिलेटेड था, that cloud seeding technology से जो है प्रेसिपिटेशन को हम लोग बढ़ा सकते हैं टू अ सर्टेन एक्सटेंट, जो कि बिल्कुल सही है। नेक्स्ट जो था ना, cloud seeding can only be performed in tropical regions, किसने बोला भाई, है ना, क्योंकि क्लाउड सीडिंग में क्या दैट आपने प्लेन से जो है सिल्वर आयोडाइड को हवा में छिड़क रहे हो, ठीक है, तो वो क्या सिर्फ ट्रॉपिकल रीजन नहीं किया जा सकता है क्या, टेम्परेट में नहीं कर सकते हो? बिल्कुल कर सकते हो, राइट। तो ये तो गलत हो गया, तो इसलिए सही आंसर क्या है, ए ओनली, वन ओनली, ठीक है। नेक्स्ट is operation महिला सुरक्षा, ये तो सीधा था यार, सी ऑप्शन इसका सही था, इसमें कुछ बताने का जरूरत ही नहीं है। नेक्स्ट is fishing cat के रिलेटेड स्टेटमेंट थे, फिशिंग कैट्स नॉक्टर्नल थे, बिल्कुल सही है। वल्नरेबल कैटेगरी है आईयूसीएन रेड डेटा लिस्ट में, बिल्कुल सही। And these species breed only on early summers, नहीं नहीं ऐसी बात बिल्कुल नहीं है। In fact these are the species जो क्या सब समय ही ब्रीड करते हुए हमें देखने को मिलता है, ठीक है, चौबीस बारह महीने, ठीक है। तो इसलिए थ्री ऑप्शन गलत हो गया, तो थ्री ऑप्शन अगर गलत हुआ तो तीनों ऑप्शन ये गलत हो गया, ए ऑप्शन सही है, ठीक है। तो इसका सीक्वेंस जो है ए सी ए है, ठीक है, आप लोग देख लीजिएगा जरूर। नेक्स्ट, आज का क्वेश्चन दोस्तों देख लेते हैं। Strategic a Agni 4 missile was successfully test fired. It is not a nuclear capable long range ballistic missile manufactured under integrated guidance missile development program, surface to air missile, two stage missile. मतलब आपको बताना है that इन चारों में से कौन सा कथन रॉन्ग है, क्योंकि यहां पे बोला गया Agni 4 missile is not a, है ना, which among the following is the correct answer. तो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए, I will wait for that. Next is consider the following statement. In stagflation growth rates increases rapidly. और दूसरा है, और सबको कमेंट जरूर कीजिएगा लेकिन, है ना, दूसरा है stagflation is detrimental to the economy of any nation. आपको बताइए which correct the I mean choose the correct option using the code given below. One only, two only, both, none. नीचे कमेंट सेक्शन में आपका आंसर्स आ जाना चाहिए। चलिए इसी के साथ दोस्तों आज का लेसन यहीं पे समाप्त कर रहा हूँ। मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट क्लास में। Till then bye bye, take care.